प्लस 11 इसमें इस तरीके से लिखा है अब मुझे एक बात बताईए यहाँ पर 11 में क्या एड है माइनस 27 इस साइड 11 में क्या एड है माइनस 27 तो इस साइड भी 11 में हमें क्या एड करना पड़ेगा माइनस का 27 तब ही दोरों साइड क्या होगा यहाँ पर 11 में माइनस 27 एंट है तो यहाँ पर भी हमें 11 में माइनस 27 एंट करना पड़ेगा तब भी दूरों साइट क्या हो एककोल होगा अब इसमें property कॉन सी यूस्ट हो रही यह हमें बतानी है आप देखिए यहाँ पर लिखा है 11 11 प्लस माइनस 27 और यहाँ पर लिखा है माइनस 27 प्लस 11 कल मैंने एक property पढ़ाई थी आप लोग को commutative property commutative property में क्या होता है कि A प्लस B एककोल टू B प्लस A हो सकता है मनलब अगर 2 प्लस 3 एककोल टू 3 प्लस 2 है तो इस तरीके से आप integer में भी क्या कर सकते हो है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टि आप लगा रहे हैं इसमें लिख देंगे हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है कॉम्यूटेटिव प्लस इसी का मैं धर्ड वाला कर वाता हूं आप लोग है एक मिट हम कली डर व्रेंगा है थर्ड वाले मैं देखो क्या है 8 इंटी 4 एकओल तू 4 इंटू कि देश अब आप देखना यहां पर four से किसको मल्टिप्लाइ किया गया एट को यहां पर Two इस को keep एक बिचे किया गया तो यहां पर भी फॉर से किसको मलटीव्य करेंगे यविल्ड को तभी आपका डोनों साइट न्सर और अन्सर क्वाड़ा है यहां पर लेखा एट इन्टु 4 और यहां पर लेखा 4 इन्सरा इंटू 8 तो यहां साता है 3 x 2 में करें तब भी 6 आता है यह जैसे 8 x 432 होता है 4 x 8 पी क्या होता है 32 होता है तो यहां पर लिख देंगे कॉम्मुटेटिव प्रॉपर्टी थिके अब मैं 5 वाला कर वाता हूं जो मैं नहीं कर वा रहा हूं वह आप लोग को घर से युआ करना है मैं होंभर्ट ग्रोप पर स्रेंट करता हूं अब आपको देखिए फिप्ट बारे में लिखा है 21 प्लस 19 ब्रैकेट ट्लोज एकोल टू सॉरी प्लस माइनस का 32 फिर इस बीच में लगा है एकोल फिर आपका डैस है फिर ब्रैकेट है और बीच में दर प्लस है और 19 प्लस माइनस का 32 देखिए आप जहां से देखना यहां पर 21 है 19 है माइनस 32 यहां पर लिके 19 माइनस 32 कौन साथ नंबर नहीं है 21 क्योंकि आपने देखा है कि इस 32 ने किसके साथ एससेट करवा लिए 19 के साथ करवा लिए तो 21 अब क्या बचेगा अकेला बचेगा एट जो 21 इधर तो है लिककिन इधर नहीं तो हमें इसके लिखना पड़े में जैसे a plus b plus c equal to a plus b plus c सब में plus हो या सब में multiply हो सब में plus हो या सब में multiply हो ठीके ना सब में plus हो या सब में multiply हो उसको associative property बोलती बस वो number क्या हो जाता है अभी a अकेला था लेकिन बात में वो a associate हो या किसके साथ b के साथ तो इसमें कौन सी प्रापर्टी यूज हो रहे है एसोसियेटिव प्रापर्टी एसोसियेटिव एसोसियेटिव क्लिया नहीं है आप किस से लैट्टॉप से कर रहे है क्या कि मोबाइल से मोबाइल से किसी से होट इसपाट ले रहे हैं अच्छा आ गई है चरू ठीक है अगया है अब देखिए अब आपको क्या करना है अब मैं सेविंध वाला बता रहा हूं 7th वाले में क्या है 7th वाला question आपको देखना है इसी का 1st का 7 12 into 39 multiply minus 4 equal to 12 multiply 39 multiply minus 4 फिर क्या है का 12 multiply bracket dash multiply minus 4 देखिए यहाँ पर भी आप associated property को use करते हुए देखेंगे यहाँ पर 12 है 39 है minus 4 है यहाँ पर लेकिए 12 है minus 4 है क्या miss है? miss क्या है जो भी miss है वो लगतेंगे 39 में से तो 39 लिख देगे दोनों साइड एककोल बनाना है तो दोनों साइड वही नमबर होने चीए जैसे जो नमबर यहाँ पर है वही नमबर यहाँ पर होने चीए ऐसा नहीं कोई भी नमबर क्या हो miss हो ठीक है आप देखिए यहाँ पर भी क्या हुआ एससीट किया है एट ट्रेल पहले क्या था था थर्टी नहीं के साथ था लेकिन अब थर्टी नहीं किसके साथ एससीट हो गया एक कोई क्या हो गया प्रपर यह यहाँ है फेस सट को शीट कर रहे है न कि आप अब्रफ में लेकर होंगी है उंगे उसा आपसे है गर से करना है, मतलब गर में बाद पर स्केर में करना है, ठीक है? 127, multiply 25, plus dash, equal to 127, multiply 25, plus 127, 27 25 5 देखना ध्यान से आप आप लोग का जो 127 इस साइट दोनों साइट है तो इधर भी है इधर भी है और इस साइट देखो एक ही जगह लिखा है बाहर कॉमन ले लिया अब दो जो डिफ्रेंट वैल्यू है वो कौन सी है आपकी एक 25 और इक 5 तो 25 तो यहां लिखा है किया नितान प्लाइव के खाग़ करें क्ले कि छ diferentes क्या ग्लाइब और जलाता है इस और इससे अ dispolet समझें ना देखो distributed property जब लगती है तो 127 का multiply 25 से भी हो गया 127 का multiply किससे हो गया 5 से भी हो गया लेकिन यहाँ पर 5 क्या था फिल नहीं था तो 5 हमको फिल करना है कि 127 का multiply किससे हुआ था 500 हुआ था यह distributed property होती है multiplication over addition पहले multiply है फिर plus है तो distributed property अप्लाई हो रही है multiplication over addition पहले multiply फिर क्या है plus ठीक है यहां लेखतेंगे हम distributed property distributed property का यूज हो रहा है ठीक है ना first question के मैंने five question आप लोग नोट टाउं कर ले मैं एक मिट का समय दे रहा हूं आप लोग नोट टाउं कर लें फिर हम आगे second question करेंगे प्लीस नोट टाउं फास्ट प्रस्ट टू में commutative property लगी और लास्ट वाले में distributed property लगी क्योंकि यह distribute हो रहा है अकेला सा लेकिन वह distributed हो गया 25 के साथ भी हुआ के साथ भी हुआ बंट इस्टीविशन जैसे आप लुक चॉक्लार टिस्टीविट करते हैं इसी तरीक से ब्लट इस्टीविट हो गया दोनों नंबर हो के पीछ में नेक्स्ट आपका कोश्यन है सेकिंड कोश्यन सेकिंड कोश्यन आप लुक देख रहे हो के उसमें लिखाया है इस सब्ट्रेक्शन ऑफ इंटीजर कॉमुटिटिव गेप एन एग्जामपल टीचिए अपना आंसर को सैटिस्फाइ करने के लिए एक एक्जामपल दीजिए दिखिए आपको ये कल मैंने बताया थे जब मैं आपको क्या कर रहा था प्रापटी लिखवा रहा था तब मैंने बोला था कि सब्ट्रेक्शन कुम्टिटेव प्रापटी को सैटिस्फाइ नहीं करता है इस लिए अप मैं बताईये 5 मैंसे 2 माइनस कर रहे है तो तो 3 आ रहा है 2 मैंसे 5 माइनस करो के इसलिए subtraction क्या नहीं करता है, commutative property को satisfy नहीं करता है, तो हम लोग यहां लेखेंगे, no, the subtraction, does not satisfy, does not satisfy, does not satisfy the commutative property. हलो, आप लोग मेरी आवज आ रहे हैं, हलो, हलो, हर्स, हाँ, यह आप लोग बार-बार, left क्यों हो जाते हो, no, the subtraction, does not satisfy the commutative property, commutative property को क्या नहीं करता है, satisfy नहीं करता है, for example, example भी देख लीचे, देखिए, example देखिए, कि आपको मैंने एक example से जैसे मैंने दे रहा हूँ, आपको a equal to आप ले लेते हैं, let 2 ले लेते हैं, और b equal to क्या ले लेते हैं, 5 ले लेते हैं, ठीक है, अब आपको देखना है, कि a minus b, क्या b minus a equal है क्या, देखो मैंने लिख्था, 2 minus 5 equal to 5 minus 2, 2 minus 5 minus 3 आएगा बिटा, और 5 minus 2 क्या आएगा, 3 आएगा, तो ये not equal रहेंगे, क्या रहेंगे, not equal, uti minus 3 क्या थ्रीकेककर हो सकता है, minus 3 क्या थ्रीकर हो सकता है, नहीं हो सकता है, चूकि 2 minus 5 minus 3 हा रहें, 5 minus 2 क्या रहें, 3 हा रहें, these are not equal, so, commutative, no, the subtraction does not satisfy the commutative property, ठीक है न, let a equal to 2 b equal to 5, example लिया a minus b, क्या b minus a equal है, नहीं है, है ठीक है ना ओके नेक्स्ट है अलो हर्स आपको आब जा रहे हैं मेरी है अलो कि एक नट कुछ टेक्निकल प्रोब्लम हो लिए है हाँ हलो है हां हलो हाँ हाँ आप जारी है आपको अच्छ अच्छ ठीक है तेकना अब अब नेक्स तेकना आप थर्ड नंबर फाइंट अवैल्यू और फाइंट अवैल्यू और अब आपको इनकी वेल्यू फाइंड आउट करनी है तो कैसे फाइंड आउट करेंगी देखना फस्त वाला परस्त वाले में करेका है एट सेवन नाइन टू मल्टिप्लाइ नाइन निटी सेवन माइनस सेवन नाइन टू मल्टिप्लाइ नाइन नाइन टी सेवन इसको मैं सॉल्व करता हूं देखिए आप देख रहे हो कि 997 यहां पर भी 997 और यहां पर भी 997 दोनों को मैं क्या कॉमल लिख सकता हूं इसमें आप लोगा की हैं और देटल क्या क्या सकते हैं देखिए 977 मैंने इनको कॉमल लिखा फिर मंटिप्लाइ तो 상श क्याką लागा दिए ब्रेकिट लगा Ahora अब हमारे जो भी तो नमबर बच्चे है, एक नमबर ए बच्चे है, एक नमबर ए बच्चे है, उनको हम ब्रेकट के अंदर लिक लेंगे, बिच साइन कौन साइन बच्च रहा है, माइनस का लगाएंगे, 8792-792, ठीक है, इदर हम साइड में लिख देंगे, using distributive property, using, इस प्राली property का कर रहा है, a into b minus b into c, अगर होता है, तो हम कैसा लिख देंगे, sorry, a into c होता है, तो हम a को भाल ले लेते हैं, multiply के फर्म में, और अंदर क्या लिख देते हैं, b minus c, इस property का हमने यूज़ किया है, समझे रहे न, a distributed property होती, कौन सी property होती है, distributed, a multiply b minus a multiply c अगर दिया हो, तो आप a को भाल लिख दीजिए, distributed और multiply का sign लगाई है, और b minus c कर दीजिए, ठीक है न, अब आप देखिए, यहाँ 997, इन दोनों का minus करेंगे, a2 में से 2 minus किया 0, 9 में से 9 किया 0, 7 में से 7 किया 0 और 8, इसका multiply करेंगे, हम 8, 7 जा 56, 8, 9 जा 72, 77, 8, 9 जा 72, और 7 कह रही थी, 79, कितने 0s हैं, 3 0s हैं, 1, 2, 3, यह आपका answer हो गया, ठीक है न, इस तरीके से, 8, 7 जा 56, का 6, 8, 9 जा 72, 72 प्लस 5 कह रही, 77 का 7, 8, 9 का 72, 7 कह रही थी, 79, तो इस तरीके से, आपका क्या, क्या, आपका answer आ गया, ठीक है न, इसी का, मैं एक और question करवाता हूँ, आप लोंको, इसी का, मैं थर्ड वाला question और करवाता हूँ, थर्ड का, थर्ड वाला question और करवा रहा हूँ, देखी कैसे करते हैं इसको, 6, 5, 1, 2, 9, into 99, minus, minus, 6, 5, 1, 2, 9, ठीक है न, इसको मैं स्वाल परता हूँ, ठीक है, आप देखना, आप, 6, 5, 1, 2, 9, multiply 99, इस माइनस का, माइनस से होता है, तो क्या होता है, प्लस हो जाता है, प्लस, 6, 5, 1, 2, 9, ठीक है न, अच्छा हमें बताओ, कि 3, या 3, multiply 1, दोनों सेम है के नहीं है, 3, 3, multiply 1, दोनों सेम है, तो हम क्या कर सकते हैं, किसी भी नंबर में बन का multiply करेंगे, तो वो नंबर क्या हो जाते हैं, सेम हो जाते हैं, किसी भी नंबर में अगर 1 का multiply करते हैं, तो वो नंबर क्या बन जाते हैं, सेम बन जाते हैं, मतलब किसी भी नमबर में अगर 1 का मल्टिप्लाइ करें तो उसमें कुछ चेंज नहीं आता है जैसे हमने लिखा 5 यह हम लिखे 5 मल्टिप्लाइ बन दोनों सेम ही है न? यह हम 10 लिखें यह 10 मल्टिप्लाइ बन, दोनों नमबर सेम इसी तरीके से यहां पर लिखाए 6, 5, 12, 9 तो मैं किसका मल्टिप्लाइ कर दे रहा हूँ? 1 का मल्टिप्लाइ करते रहा हूँ. देखिए, कैसे? 6, 5 12, 9 multiply 99 प्लस 6, 5 12, 9 multiply 1 अब आपको क्या देख रहा है? 6, 5, 12, 9 यहां पर भी है 65, 129 यहां पर पर दोल को क्या ले सकते हैं common दे सकते हैं 65, 129 common ले लिया और बाहर multiply कर साइन अंदर के उच्छे का 99 प्रस 1 अब आपको देखो 65, 129 99 plus 1 कितना होता है? 100 65 100 का multiply करेंगे 129 00 इस तरीके से आपका यह वालत क्या आजाएगा? अंसर आएगा इधर भी आपको लिखना है कि using distributed property आपने distributed property का use किया है आपर भी देखी कैसे किया आपने पहले आपका था a multiply b plus था और a multiply c तो आपने a को common ले लिया और अंदर क्या बचेगा? b plus c पहले आपका था a multiply b plus a multiply c आपने a को common लिया और अंदर क्या बचा? a multiply b plus c देखिए यह दाज भी देखिए 65129 65129 दोनों में था दोनों का common लिया अंदर क्या बचेगा? a 99 बचेगा this is b और this is c ठीक है ना? 99 बचेगा और 1 बचेगा 99 बचेगा ब्रेकेट के अंदर हो गया फिर 99 प्लस 1 क्या होता है? 100 और multiply करेंगे तो 65129 डवल सिर्वाथ है next question हम लोग करते है next question कौन सा है? fourth number fourth number के question में आपको देख रहा है क्या लिखा है? additive inverse of additive inverse of additive inverse में आपको देख रहा है additive में आए इडीशन और इडीशन और इडीशन का उल्टा क्या होता है? minus negative मतला आपको जहां पर वही जो भी sign देख रहा है minus देख रहा है तो उसका plus कर देना plus देख रहा है तो minus समझ गे ना, उसकी sign को बदल देना है additive inverse माने क्या होता है? है कि उसको सन को बदल देना है एक लगलस को माईनगज को 23 तो गटरीक माइनगज का 44 तो प्लस का 44 44 मिल्तपना कि जान को क्या कर देना को बदल देना चेंज कर देना है तैक कि और देखिए तर कर देलमें ही लिखाए नेम कि तैय good इन्वर्स आफ नेम दा इन्वर्स आफ फर्स्ट वाला इसी का आपका दिया है 15 15 का इन्वर्स क्या होगा माइनस 15 तो लेख तो एटिटिव इन्वर्स आफ कि आफ फिप्टी है वेटा बोलो है अलो हम आप आप कमेंट को मेंट्स देगे मुझे कितना इमोजीस देके मुझे चड़ा रहे हैं कि चालो हम आप लोगी पैरेंंट से बात करते हैं यह फोन लगाते सब प्रिटीक है आप लोग अभी देखिए एंट माइन क्या होगा प्लस का 15 है तो वहां पर क्या जाएगा माइनस का 15 इसी का थर्ड बाला देखिया कि यहां पर 0 लिखा है जेरो का अडिकिन भी सायँ नहीं रहता है इसलिए उसका इंपर्स वही रहता है जो वह वहता है जीरो इस नाइधर पॉजिटिव नौन नेगिटिव इट्स अ नूट्रल नंबर सुट्स एडिटिव इंवर्स इस आल्सो जीरो एडिक्टिव इंवर्स ऑफ जीरो इस जीरो ठीक है अब हम लोग पॉप्शन उबर फिप्ट करते हैं अब करेंगे पॉप्शन नंबर फिप्ट में आप देख रहे हैं कोश्यर नंबर फिप्ट में लिखा है रसे प्रपेर्ट उस्ट में लिखाय है एंड आल्सोउ नेन दा प्रॉपर्टी उस्ट जो भी प्रॉपर्टी यूस्ट हुई है वो भी प्रॉपर्टी का न कर Eu appe Medση哇 ऑफ यसका जी सेस फष्ट कुशन देखते यह आप इसका थर्ड और शिट देख लिए जैसे एक मैं कॉम्यूटेटिव करवा देता हूं एक मैं आपको एसुसी टिव करवा देता हूं और एक मैं डिस्टिवूटिव करवा देता हूं परस्ट वारा देख लिए क्या लिख रहा है माइनस माइनस 445 प्लस 315 एककोल टू 315 प्लस माइनस का 445 इसको सॉल्ब करेंगे माइनस प्लस क्या होता है माइनस होता है तो 445 मेंस री रन 5- करेंगे तो क्या आएगा 5 मेंसे 5 ग का टिकी ना है यहां पर क्या है माईरस प्लस क्या होता है मायरस होता है तो 445 में से 315 मायनिस' करेंगे थे nine पर भी क्या रहेकाenk मायनिसस का 130 आय सब्सक्राइब आपां लिए दुनों साइड क्या है एक को घ्ल since एककोल टू रहेचेस तो हम बोल देंगे हैंस वेरिफाइड क्या बोल देंगे हैंस वेरिफाइड अब प्रॉपर्टी कौन सी यूस्ट ही यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी यूस्ट हो रही है यहां पर यहां पर हो रही है आपकी कॉमिटेटिफ प्रॉपर्टी फॉर एडि इस भी मतलब 445 पहले लिखा है है यहां पर और इस बारे में लिखा है 445 बाद में इसका मतलब है कौन सी प्रापर्टी यूज़ हो रही कॉमुलिटिटिव प्रापर्टी कॉमुलिटिव प्रापर्टी फॉर एडिशन ठीक है ना LHS कॉमुलिटिटिव प्रापर्टी इस यूज़्ट कॉंसी होई कॉमुलिटिटिव प्रापर्टी यहां पर क्या आता है